अस्सलामुअलैकुम students, welcome to our channel MS ACADEMY ONLINE EDUCATION। उम्मीद है स्टूडेंट्स आप सब खैरियत से होंगे। तो आज जो है हम क्लास सेकेंड ईयर chemistry का chapter 1 जो है chemistry Of Representative Elements उसको स्टार्ट करने जा रहे हैं। और आज जो होगा हमारा आज की वीडियो होगा lecture number 1। Lecture number 1 में जो है हम इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे कि Representative Elements जो है हम डायरेक्ट तो नहीं बता सकते कि क्या होते हैं, तो उसके लिए हमें जो है बेसिक्स से समझना पड़ेगा। तो सबसे पहले जो है उसको समझने के लिए हमें क्या समझना पड़ेगा कि periodic table क्या होता है। Periodic table क्या होता है कि एलिमेंट्स को उनके एटॉमिक नंबर, उनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन और उनकी प्रॉपर्टीज़ की बेसिस पे एक सिस्टमिक या फिर एक सिस्टम के अंदर अरेंज कर देना, उसको हम क्या कहते हैं, periodic table कहते हैं। उसके बाद जो है periodic table जो है वो फर्दर periods और groups के अंदर डिवाइड होता है। 7 हॉरिजॉन्टल रॉज होती हैं periodic table के अंदर जो कि क्या होते हैं, periods होते हैं, और 18 वर्टिकल कॉलम्स होते हैं periodic table के अंदर जो कि क्या कहलाते हैं, groups. उन 18 वर्टिकल कॉलम्स को फर्दर 2 groups सब groups के अंदर डिवाइड किया जाता है, सब ग्रुप ए और सब ग्रुप बी। सब ग्रुप ए के जो एलिमेंट होते हैं उसको हम Representative Elements कहते हैं और सब ग्रुप बी के जो एलिमेंट्स होते हैं उसको हम ट्रांजिशन एलिमेंट्स कहते हैं। उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो मॉडर्न periodic table के अंदर जो हैं वो blocks होते हैं। अब blocks कितने होते हैं, 4 blocks होते हैं, s block, p block, d block और f block. ये 4 blocks होते हैं मॉडर्न periodic table के अंदर। और सबसे पहले s block के बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं कि s block जो है उसके अंदर 2 groups आते हैं हमारे, ग्रुप 1A और ग्रुप 2A के एलिमेंट्स। ये जो है periodic table के अंदर इसकी लोकेशन की बात की जाए तो ये एक्सट्रीम लेफ्ट साइड पे जो है पाया जाता है ये s block. ग्रुप 1A जो होता है इसमें से उसके एलिमेंट्स को अल्कलाई मेटल्स कहते हैं या अल्कलाई मेटल्स कहते हैं। ग्रुप 2A के एलिमेंट्स को हम अल्कलाइन अर्थ मेटल्स कहते हैं। उसके बाद p block की बात की जाए तो उसके अंदर बाकी सारे ग्रुप 3A से ग्रुप 8A तक के एलिमेंट्स जो हैं वो p block कवर करता है और ये जो है periodic table के अंदर इसकी लोकेशन बिल्कुल एक्सट्रीम राइट साइड पर होती है। अगर बात की जाए थर्ड ब्लॉक की जो कि d-Block, वो जितने भी बाकी रह जाने वाले सब ग्रुप बी के जो एलिमेंट्स होते हैं उनको कवर करता है। और बाकी इसकी लोकेशन की बात की जाए periodic table के अंदर तो ये कहाँ होता है, मिडिल में पाया जाता है। उसके बाद लास्ट ब्लॉक जो होता है f-Block, उसकी बात की जाए तो ये मेन बॉडी जो होती है periodic table के अंदर उसके नीचे नजर आता है। जैसे ये periodic table है तो f-Block यहाँ होगा इस तरह से। और f-Block के अंदर जो है 2 हॉरिजॉन्टल लाइंस होती हैं, यानी कि ऐसे होता है वो। और ये 2 हॉरिजॉन्टल लाइंस जो हैं ये टोटल कितने एलिमेंट्स आते हैं इसके अंदर, 14 एलिमेंट्स। और एक लाइन के अंदर लैंथेनाइड्स आते हैं और एक लाइन के अंदर एक्टिनाइड्स आते हैं। उसके बाद आगे बढ़ें तो कुछ बेसिक्स डेफिनेशन है। ये बेसिक्स डेफिनेशन समझने के बाद ही हमें पता लगेगा कि किस तरह से ग्रुप ट्रेंड क्या होते हैं और ग्रुप ट्रेंड किस तरह से बनते हैं। सही है, तो सबसे पहले ग्रुप ट्रेंड हमें पढ़ना पड़ेगा कि ग्रुप ट्रेंड होता क्या है। जो रेगुलर बेसिस पे जो चेंजेस आती हैं एलिमेंट्स की, किस में, प्रॉपर्टीज़ में, किसी ग्रुप के अंदर periodic table के, तो उसको हम क्या कहते हैं, ग्रुप Trends कहते हैं। कि रेगुलर बेसिस पे जो चेंजेस आती हैं प्रॉपर्टीज़ ऑफ एलिमेंट्स के अंदर ग्रुप में periodic table के, तो उसको हम क्या कहते हैं, ग्रुप Trends कहते हैं। इसके बाद एक डेफिनेशन है Atomic Radii या एटॉमिक रेडियस। एटॉमिक रेडियस क्या होता है कि ये एटम है, ये उसका न्यूक्लियस है। न्यूक्लियस से जो आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन जो होगा, उसका शेल जो होगा, वहाँ तक का जो डिस्टेंस होगा वो क्या कहलाता है, एटॉमिक रेडियस कहलाता है। इसके बाद ionization energy की बात की जाए तो गैस फेस के अंदर हम किसी न्यूट्रल एटम में से इलेक्ट्रॉन को क्या करवा रहे होंगे, रिमूव करवा रहे होंगे, तो उस टाइम पे जो एनर्जी की ज़रूरत हमें पड़ेगी उसको हम क्या कहेंगे, ionization energy. उसके बाद electronegativity जो डेफिनेशन है उसकी बात की जाए तो वो क्या होती है कि एटम की वो एबिलिटी या एटम की वो टेंडेंसी कि वो क्या करे, इलेक्ट्रॉन के शेयर्ड पेयर को अपनी तरफ क्या करे, टुवर्ड्स इटसेल्फ अट्रैक्ट करे। कि ये एटम को क्या करे, एटम को अपनी तरफ अट्रैक्ट करे, और जब ये कोवलेंट बॉन्ड बना रहा हो तो उसको हम क्या कहते हैं, उस एबिलिटी को electronegativity. और उसके बाद Electrical Conductivity। Electrical Conductivity क्या है कि हम मेजर करते हैं कि किस तरह से मटेरियल जो भी है हमारा, उसकी कितनी एबिलिटी है, कितनी अच्छी एबिलिटी है कि वो कितना अच्छा जो है इलेक्ट्रिक करंट अपने अंदर से कंडक्ट करवा सकता है या उसको पास आउट करवा सकता है, तो हम उस चीज़ को क्या कहते हैं, Electrical Conductivity. इसके बाद लास्ट में बात आती है oxidation state. ऑक्सीडेशन oxidation state क्या होती है कि ऐसी स्टेट जिसमें किसी एलिमेंट को जो है हम क्या देते हैं, ऑक्सीडेशन नंबर उसको या ऑक्सीडेशन नंबर वैल्यू जो है उसको असाइन की जाती है, उसको दी जाती है, या तो वो किसी केमिकल कंपाउंड में हो या फिर वो किसी कंबाइंड स्टेट में हो या फिर सिंगल स्टेट में हो, तो उसको हम क्या कहते हैं, जब उसको ऑक्सीडेशन नंबर मिलता है तो उस स्टेट को हम oxidation state कहते हैं। तो इस तरह से आज का लेक्चर जो है इंट्रो का chapter 1 का class 12 chemistry का वो एंड होता है। इंशाल्लाह फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।